आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित रसायन विग्यान भौतक विग्यान और जी विग्यान के डाउट करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें नमस्कार अपने को परसन बोला है कि निमन को कारण सहीत समझाएए पहला है हाइड्रोजन कलॉराइड एक सेंस्योजी योगिक है परन्तु उसका जल्लिय विलन आइनिक हो जाता है दूसरा अक्रिय गिस्टों की एलेक्ट्रोन मनता सुने होती है तो अपन पहले परसन की बात करते हैं कि अपन हाइड्रोजन कलॉराइड की सहसना मनते है एक सील तो अपने को पता है की एक इलेक्टान और कलोरीन का tässä है निक निर्माण करते हैं कि एक सेंस योजी होगी है और अपने को ये भी पता है कि कलोरीन की विदूत रिंटा हाइडोजन से जादा है तो यहां पर अपने को ये भी पता है कि कलोरीन की विदूत रिंटा हाइडोजन से जादा है तो यहां पर आंसिख रिनावेस और हाइडोजन पर आंसिख धनावे आता है तो hydrogen के एलेक्ट्रोन देरे तिरे लोड़न के तरफ दाने लग जाते हैं तो अब बात करते हैं जल्ली विलन आयनिक हो जाता है कैसे तो अपन एक container लेते हैं कos सब्सक्राइं जैसा की चीतर में दर्साय गया है कि अव यह अपना एक container है इस के अंदर पानी बरावा है एलब जल्ली विलन आयर्व पानी है तो अपने विलन के इस प्रकार होगा जैसे अपने बना रहे हैं इस परकार होगा तो अपने को ये भी पता है कि कि जो हाइडोजन है और ऑक्सिजन है ऑक्सिजन की वीडियो तरिनता जादा है तो ऑक्सिजन के उपर आंसिक धनावेस होगा और हाइडोजन के उपर आंसिक धनावेस होगा तो यह जो कलोरीन अना तो कलोरीन को हाइडोजन घेर लेगा जैसे अपन बात करते हैं यह कलोरीन है और यह एक हाइडोजन है तो यह कलोरीन को हैना हाइडोजन घेर लेगा जैसे चीतर में दर्शार आ हूँ यह hydrogen, यह oxygen, यह hydrogen तो hydrogen गहर लेगा क्योंकि cloning के उपर आंसिक धनावेस है और hydrogen के उपर आंसिक धनावेस है तो यह इसको गहर लेगा तो अब यह जो हाय बच्छा hydrogen है नहीं तो hydrogen वो oxygen गहर लेगा इस परकार क्योंकि अपने को बता है कि hydrogen के उपर आंसिक धनावेस है और oxygen के उपर आंसिक धनावेस है तो यह HCl का जो बंद है बीज में से तूट जाएगा ऐसे तूट जाएगा और container में अपने को H+, और Cl-I-N मिलेगा तो यह जो container है इसके अंदर यह H+, और Cl- के रूप में बिकटित हो जाएगा तो इसलिए यह जल्ली अविलन आइनिक हो जाएगा आइनिक के हो जाएगा H+, और Cl- के रूप में यह तूट जाएगा HCl तो इसलिए यह जल्ली अविलन आइनिक हो जाता है अब बात करते हैं अपने को दो नमर परसंद की तो अपने को दो नमर परसंद में बोला है अकरिया गेसों इलेक्ट्रोन में ता सुनने होती है तो अपने को बता है कि हीलियम के अंदर दो इलेक्ट्रोन होते हैं नियोन में होते हैं दस इलेक्ट्रोन में दब दो और आठ इलेक्ट्रोन आरगन तो अपन ये दो आथ आट इस लिए लिक्व रहे हैं चुंकि जो उपकोस होते हैं जैसे के उपकोस, L उपकोस, M, उपकोस, उसकी तरहे हैं आपन इनके अपने से सप्चलिए मतलब Exact की यह ओन्य ओपता है एक हो आपपने से लिखते हैं आपने हो यहां पर देख रहे ह्मिन होask़। और L उक्कोस भी मतलब बराव है और आरगन का M उक्कोस बराव है कि मतलब जो बार्य उक्कोस हैं वो बरेवे हैं तो अपने आपे लिखते हैं ये तत्वा है एस्टेक नियम की पालना करते हैं एस्टेक नियम की पालना करते हैं और यह जो अकरिय गेस से रहते हैं नए तो एलेक्ट्रोन लेती है नए ही इलेक्ट्रोन देती है तो इसलिए अकरिय गेसं की इलेक्ट्रोन बंदूता है ना वो सुन्य होती है थेंक्यू सो मच